दोस्तों कैसे आप सब? Olympia होने में अभी चार हफ़ते से भी कम बचे हैं 10 से 13 October के बीच में है Olympia और यहाँ पर हमारे सामने अपडेट्स कई सारे आ चुके हैं कल सीबम ने अपना एक अपडेट दिया और उन्होंने एक men's physique pose यहाँ पर हिट किया सीबम हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दिये बहुत अच्छे proportions, बहुत अच्छे shoulders उनके हमेशा से ही है बहुत अच्छे abs, front section मतलब इतना बड़ा men's physique athlete हमने कभी देखा नहीं और यह इनोंने actually मैं बताऊं तो एक fun aspect के तोर पे ही यह वाला pose हिट किया है although सीबम बिलकुल proportionate दिख रहे हैं अगर आप देखो men's physique athlete के हिसाब से यह बहुत सही दिख रहे हैं पर problem पता है क्या है यह बहुत ज़्यादा बड़े दिख रहे हैं इतना ज़्यादा नहीं होता बड़ा men's physique athlete हाली में इनका comparison सीधा-सीधा उठा करके कर दिया गया है raining men's physique champ यानि की Ryan Terry के साथ में और Ryan Terry सच में बहुत छोटे दिख रहे हैं अलाकि यह दोनों कोई reality में एक साथ खड़े नहीं हो है लेकिन अगर reality में भी एक साथ खड़े होते हमें पता है Ryan Terry इनके आगे टिक भी नहीं पाते साइज में कुछ अगर इनके कोई बराबर आ सकता है तो वो आ सकते है Erin Banks वो भी इनके बराबर नहीं आएंगे लेकिन Erin इस वक्त सबसे बड़े men's physique champion है पूरी division में और उनके shoulders बहुत चोड़े है उनकी back काफी बड़ी है front से body बहुत अच्छी है height भी उनकी काफी लंबी है तो वो sebum के बराबर कुछ हद तक आ सकते है पर जिस level की sebum hardness ला रहे है न वो hardness कभी भी होती नहीं है men's physique athletes में men's physique वाले comparatively classic physique athletes के आगे soft होते हैं men's physique division इतने तकड़े इसलिए लग रहे है क्योंकि men's physique division ने मैं सच बता रहा हूँ men's physique division ने grow करना बंद कर दिया उनकी उपर ना लगाम लग चुकी है पिछले साल से ये rule आया था कि men's physique athletes भी एक height के हिसाब से एक वजन के उपर नहीं जा सकते हैं मैं सच बता रहा हूँ अगर वो लगाम ना लगी होती तो आज सीबम जितने बड़े athletes भी men's physique champion बनते दिख रहे होते क्योंकि आप मैंसे बहुत सारे लोगों को शायद याद नहीं होगा 2019 में जब men's physique champion बहुत छोटे हुआ करते थे उस टाइम पे जैर्मी बू इंडिया वाली body का चलन था ऐसे में Raymond Edmerts जैसे एक बहुत wide frame के और बहुत ही जादा hugely humongous एक athlete को men's physique champion बना दिया गया था क्या shoulder थे Raymond के क्या size था उनका उस टाइम पे sebum भी लगबग इतने ही बड़े दिखाई दिया करते थे हलके से और बड़े थे obviously वो एक classic physique athlete थे पर ये size काफी comparable आ चुका था तो ये इसलिए हुआ क्योंकि उस टाइम पे कोई लगाम नहीं लगी थी men's physique athletes के उपर ये बढ़ते चले जा रहे थे और अभी sebum जितने बड़े ये हो जाते लेकिन अब sebum में और इन में clear आपको फरक दिखाई देगा इसलिए Chris Bumster definitely बहुत अच्छा shot भी हिट कर रहे है काफी अच्छे दिखाई भी दे रहे है men's physique athlete के तौर पे लेकिन बहुत बड़े दिखाई दे रहे है इसलिए नोने कि ये fun post करके जादा डाला और आप लोगों को ये कैसे लगे मुझे ज़रूर बताना मुझे बहुत अच्छे लगे मैं सच बता रहा हूँ इवन तो ये standards में men's physique के बिल्कुल भी fit नहीं होते हैं oversize जोने के कारण लेकिन still वो एक shape वो एक V taper खड़े होने का तरीका और legs भी अब तो men's physique athletes के काफी अच्छे हो गए तो एक वो balance और symmetry बिल्कुल men's physique athlete वाली इनकी निकल के आ रही है एक flow इनका वो निकल के आ रहा है बस एक बड़ा version है ये इसके बाद दोस्तों करम चले अगले athlete पे तो ये update आ जाता है raining Mr. Olympia Champion Derek Lunsford के उपर Derek ने अपनी हाली में यह वाली body दिखाई और इसके अंदर ये एक तरह से most muscular hit कर रहे हैं एक perfect lighting condition के अंदर हमेशा ये इस gym में रहते हैं लेकिन Derek की physique इस perfect lighting condition के अंदर भी उतनी ज़्यादा बड़ी नहीं दिख रहे थी जितना ज़्यादा एक Mr. Olympia Champion को दिखना चाहिए और इसी कारण से यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने बहुती funny से comment कर रहे हैं चीजें भले ही social media पे Derek के favor में ना जाएं लेकिन हमें पता है कि वो जो stage है वही माइने रखती है और वहाँ पर judges पूरे तरीके से Derek Lensford की इस physique को favor करते हैं Derek इस साल अपने दूसरे Olympia title के लिए जा रहे हैं और काफी strong chances है कि वो इस साल भी Mr. Olympia का title जीत सकते हैं बाकि अगर बात करीजा इस particular body की तो इसके अंदर आपको shoulders के अंदर एक ठीक ठाक roundness दिखाई देगी साथी साथ arms का size basically उतना बड़ा नहीं दिखता है इस वड़ास इनके arms थोड़े skinny side पे ज़्यादा लगते हैं पर सारी बात होती है जब आप pose मारते हो तो आप कैसे दिखते हो pose by pose Derek Lensford अच्छे दिखते हैं most of the cases में और इसलिए ये काफी ज़्यादा तगड़े athlete हैं इसलिए आप टू में आकर के चल रहे हैं पिछले दो सालों से इस बार क्या Derek फिर से अपना दूसरा title ले पाएंगे ये होगी देखने वाली बात बाकि इनके chest के अंदर आप देखोगे तो थोड़े बहुत fibers भी दिखाई दे रहे हैं Derek इस वक्त पे काफी ज़्याद एक flat side पे चल रहे हैं और यही कहानी है हर एक Mr. Olympia competitor की सारे athletes flat होते जा रहे हैं और ऐसे में push ज़्यादा hard करना tough हो जाता है पर एक fact बताओं बहुत ही interesting बात है Derek पहले से ज़्यादा push कर रहे हैं हाली में दोस्तों एक वीडियो निकल के आई जिसमें की Henny Rambot train करवाते हुए दिखाई दिये अपने दोनों clients Derek और Hardy अब देखो CDC बात है दुनिया के top 2 bodybuilders 800 करोड में से top 2 best लोगों को वो इस वक्त पे train कर रहे हैं और Henny ने ये वाली बात बताई कि Derek और Hardy जब same exercises लगा रहे हैं तो अगर Derek निकालेंगे ना 5 reps तो वो इस वक्त 7 या 8 reps निकाल रहे हैं और same यही Hardy भी कर रहे हैं यानि कि ये दोनों अगर अकेले अकेले training कर रहे होते तो ये कम reps निकालते लेकिन अब ये एक दूसरे को लगातर challenge कर रहे हैं कुछ में को कहानिया आद आ गई जैसे कि Arnold और Franco Colombo आपस में train करा करते थे ओलंपिया के लिए टॉप टू अथलीट्स और दोनों best friends यहाँ पर कहानी काफियत तक वैसी है हाला कि Derek और Hardy को ये best friends में नहीं आते पर एक बहुत अच्छे ये companions है और साथ में जब ये train करते वे दिखाई दिये तो कहीं कहीं पे कुछ exercises में Derek Lundsford ज़्यादा strong थे as compared to Hardy Shuban for example जब मैंने पूरी ये training वीडियो देखी न इसके अंदर जो incline smith machine press है उसके अंदर Derek ने ज़्यादा repetitions निकाले और Hardy चार repetitions में फेल हो गए वहीं Derek ने लगबख 7-8 repetitions निकाले Hardy भी दूसरी तरफ काफी ज़्यादा अपने आपको push कर रहे थे लेकिन ऐसा देखने में लगा अगर आप भी पूरा chest workout दो देखो कि Hardy कहीं ना कहीं थोड़े से weak पड़ रहे हैं जैसे जैसे competition की वो prep कर रहे हैं देखो सीधी से एक बात होती है दोस्तों कि हर एक इनसान की body एक जैसी नहीं होती किसी में strength ज़्यादा होती है कुछ particular exercises में और दूसरे इनसान में strength कम हो सकती है असवक्त पर Hardy हलके से weak दिखाई दिये in comparison to Derek Lunsford पर हमने ये भी देखा जैसे कि अभी एक recent video निकल करके आई चूपन की Hardy उसमें बहुत ज़्यादा heavyweight lift कर रहे थे तो Hardy training करते दोरान बिल्कुल भी weak नहीं दिखाई दे रहे ये अभी का workout है वहीं देरेक के साथ इन्होंने एक हफते से उपर हो गया उस वाले workout को शूट करे हुए लेकिन डाला अभी है निरंबोट ने तो पिछले हफते डेरेक के सामने थोड़े से weak दिख रहे थे पर अभी Hardy इतने strong दिख रहे हैं कि Ronnie Coleman तक का comment आया उन्होंने बोला lightweight हमेशा की तरह ही और ये भी Ronnie ने कहा कि यही वो तरीका है जिस तरह champions train करते हैं hard and heavy Hardy Shupan will do it तो इस बार Ronnie Coleman का लगता है support Hardy Shupan की तरफ shift हो गया है वहीं अगर आपको यादो पिछले साल तक Ronnie Coleman Derek Lundsford को ही support कर रहे थे और उन्होंने बोला था कि Derek ही Mr. Olympia बनेंगे और ऐसा हुआ Ronnie Coleman आम तरह पर जिस athlete को support करते है Ronnie Coleman and Phil Heath के साथ मैंने ये देखा है ये जिस athlete के लिए जो prediction करते हैं वो काफी times सही निकलती है देखते हैं इस बार Ronnie Coleman की prediction वीडियो में किसको वो उपर रखेंगे फिलाल Hardy Shupan इस training को करने के बाद एकदम ribbed shredded अपनी chest को flex करते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर अगर हम चलें अगले athlete पे तो ये नाम आ जाता है इसमें Brandon करीगा Brandon हाली में अपनी physique दिखाते हुए नजर आए अब पता नहीं ये physique बिलकुल अभी की है या पुरानी इन्होंने एक तरह से खुद को cold water therapy करते हुए दिखाया है ये बताया कि कैसे ये healing में recovery में मदद करता है लेकिन इसी के चकर में इन्होंने अपनी physique भी expose कर दी अभी भी confirmation मुझे नहीं है कि ये physique अभी की है या कोई पुरानी पहले दिखा करते थे पिछले साल तो खेरे बिमार हो गए थे इस वज़ा से बहुत छोटे दिखे थे लेकिन इस साल प्रॉब्लम होई कि ब्रेंडन ने अपनी प्रेप ही बहुत ज़ादा लेट स्टार्ट करी है ब्रेंडन का ये कहना है हाली में अपने पोस्ट के जरिये के मेरी फिजीक लगातार स्ट्रॉंग हो रही है और ना इनकी बॉडी ज़ादा पुश कर रही है हर एक हफ़ते के साथ-साथ इंटेंसिटी लगातार ऊपर जा रही है ये अपना चेस्ट वर्काउट डाला और लेग्स इनके जो बहुत छोटे हम उम्मीद कर रहे थे वो फेरली उसी स्पॉट पे लगे जहांपर के आम तोर पे इनके लेग्स होते है थोड़े से छोटे आप इनको कह सकते हो पर अभी इनके लेग्स भी मुझे लग रहा है और ज्यादा ग्रो होंगे नाने वाले चार हफतों के अंदर भी क्योंकि ब्रेंडन कंटिनियसली हैवी उठाते चले जा रहे है इनकी इंटेंसिटी का अच्छा होना एक बहुत ही चमतकारी चीज मां बोलूँगा इसका एक सबसे बड़ा रीजन बता हूँ ब्रेंडन की फिजीक अभी रियक्ट इतने अच्छे से क्यों कर रही है इन्होंने पूरे साल ना किसी आरनोल में खेला ना किसी दुबई के इवेंट में खेला किसी भी प्रमोटर के पास किसी भी गेस्ट पोजिंग में ब्रेंडन करी हमें इस साल दिखाई नहीं दिया नोंने पूरा साल एक तरह से ओफ लिया सिर्फ दस हफते पहले उन्होंने बॉड़ी से काम लेना शुरू करा है और इन दस हफतों के अंदर इनकी बॉड़ी बहुत जादा कर रही है तो ऐसा हो रहा है कि करी ओलम्पिया तक जाते जाते भी मुझे लग रहा है मसल के इन थोड़ी सी और अब यहां से कर लेंगे जहां अभी यह एवरेज और थोड़े डाउन साइज्ड लग रहे हैं अलम्पिया तक हमें वही ब्रेंडन करी दिख जाएंगे जैसे 2023 में बिमार होने के बाद दिखे थे बाकि ब्रेंडन के अभी यह वीडियो क्लिप बे आया थी आसे चार दिन पहले जो आप लेफ्ट एंड साइड पे देख रहे हैं और इसमें ब्रेंडन करी बहुत जादा बड़े दिख रहे हैं पता नहीं यह क्लिप अभी की तो नहीं लगरी क्योंकि ब्रेंडन अब इतने बड़े नहीं दिखते हैं तो यह क्लिप इनकी पुरानी हो सकती है possibly किसी भी क्लिप की जब एक एथलीट लिखता है कि करंटली वह इस इस बॉड़ीवेट के उपर में है और पेवर एक फिजिक अपडेट के तौर पे पोजिंग वीडियो बना करके इंस्टाग्राम पे डाल देता है तो ब्रेंडन की पोजिंग वीडियो नहीं है इससे पहले जो यह पूल के अंदर से निकल रहे थे वह भी कोई पोजिंग वीडियो नहीं है उसमें भी स्पेकुलेशन है कि वह अभी की हो सकती है क्योंकि छोटे दिख रहे हैं ब्रेंडन उसमें तो दोस्तों चैलेंजिंग होगा इनके लिए टॉप 5 में भी अपनी जगा बनाना इ अब मिलते हैं नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए स्टे ट्यून गुडबाए शुक्रिया